हेलो नमस्कार क्या हाल है सभी के अजीब सा दौर चल रहा है ना कठिन भी है economy, काम, यह lockdown, यह virus यह आपस में एक इतनी दूरी बहुत अजीब वक्त चल रहा है और साथ में अगर ऐसी ट्राजडी हो जाए एक ऐसी घटना हो जाए जो आपको बिल्कुल डरा दे जो आपको बिल्कुल अंदर से ना एक बिल्कुल खौक जदा कर दे तो तो और डिप्रेसिंग मुखल हो जाता है मैं आपकोर्स आप जानते हैं कि इसका संदर्ब सुषान सिंह राजपूत के संदर्ब में यह बात कर रहीं लेकिन मैं mental illness और सुशान के बारे में उन्होंने ऐसा क्यों किया, इस बारे में मैं कोई टिपणी नहीं देना चाहूंगी, क्योंकि मैं नहीं जानती थी, कि उन्होंने ऐसा क्यों किया, इसलिए मैं उनको वो respect, वो dignity जरूर देना चाहूंगी, क्योंकि हम सब उनसे बहुत inspired थ फ्रक्स थे, जिन्होंने टीवी से निकल कर इतना बड़ मकाम आसिल ओपने लिए, नासिर्क अदा कलाकार किय बल्कि बहुत बहुत बहुत-बहुत-बहुत अम्दा प्रोजेक्ट किय conspiracy, you know? जिटने उन्होंने अलग अलग प्रोजट्स के मेरे खाल से बगत सारे TV आक्टर्स खाब में सोचते हैं कि यह मेरा ड्रीम डूल है उन्होंने तो कही तारे की हैं ऐसे और इतना हासिल करने के बाद उनका मानसिक रोग कितना उन पर हावी था मैं ही सोच के भी डरती हूँ इसलिए मैं बिलकुल इस्थिती में नहीं हूँ कि मैं उन पर कोई प्रिपनी करूँ लेकिन हाँ मैं उन लोगों से इस वीडियो के माध्यम से बात करना चाहती हूँ जो mental health या mental illness मानसिक रोग से गुजर रहे हैं उसका शिकार है यह बहुत छोटे लेवल से स्टार्ट हो जाता है बच्पन से स्टार्ट हो जाता है a child can be mentally ill a child can be you know his mind can be can be corrupted बेमाग की परतों में कई बार ऐसी मैल जम जाती है जिसे साफ नहीं किया जाता वो जमती रहती है जमती रहती है और फिर एक खुबसूरत talented एक skillful दिमाग को पूरा मट महला कर देती है मानसिक illness यही होती है बच्पन में पता है hostel में मुझे hostel में डाल दिया गया था और मेरा बच्पन पूरा hostel में बीता है लड़िया रैगिंग करती थी कि रात को उठा के बोलती थी गो get us something to eat, beg, borrow or steal तब मन करता था जान दे दो घर से बहुत pressure आता था कि number लाओ पढ़ाई करो वरना जिंदगी में कुछ नहीं होगा failure हो जाओगे relatives यह वो लोगों से comparison होता था कि उसको देखो शर्मा जी के बेटे को देखो फलाने को देखो तुम ऐसे हो तो मैसे हो मन करता था जान देवे अभी मैं देख रही हूँ कि हर कोई आपस में लड़ रहा है तो कुछ भी होता है यह हमारे देश में यह अची चीज होती है तो लोग आपस में लड़ने लगते हैं, कोई दुरगतना होती है, कोई ट्रैजिडी होती है, तो लोग आपस में ब्लेम गेम करके जो चला गया है, उसके साथ खड़े हो जाते हैं, लेकिन जो लोग हैं, जो गुहार लगा रहे हैं, जो बात कर रहे हैं, अपनी बात कहना चा और मैं यह कहते हैं कि जब किछcak ईओ डिए AFB या जब इतना ऑ्सुरत इंस्सान जब विवश्प हो के अपने मान्सिक रोंग से विवश्प asks एज भी 170 वश मुश्फ versão के अपनर प्राण हर लेता है तो तो एक अजीब सी लेहर, एक संदेश जो जाता है, वो बहुत घातक होता है, उन लोगों के लिए जो शायद एज़ पे हैं, जो इतने परेशान हैं, जो बिल्कुल suicide की एज़ पे हैं, उनके लिए प्रिगर बन जाता है यह क्योंकि लोगों को लगता है कि अच्छा इपने महान इंसान ने ये किया तो हम भी कर सकते हैं कि यह इस बाद से मैं बहुत भैवीत हूं क्योंकि मैं जानती हूं कि कि इतनी बार जीवन में मुझे यह खायाल आया है कि नहीं आर नहीं बस आप बड़ी बड़ी फिल्मों की बाते कर रहे हैं कि वहां politics होती है और आपको पता है छोटे बड़े serials में कितनी politics होती है जब मैं अपने करियर की शुरुवात की थी मैं बंबई आई थी मेरा selection हुआ था auditions दे के select हुई थी और मैं बिल्कुल देखे मैं किसी का नाम नहीं लूगी क्योंकि मैं किस मैं सिर्फ आपको बता रही हूं कि मैं किसी को पुट डाउन करने के लिए मैं ये video नहीं बना रही ह जब मैंने अपने शुरुवाती कुछ सीरियल में एंट्री की थी तो अविसली मैं लीड नहीं प्ले कर रही थी अलग-अलग characters कर रही थी और आपको पता है एक serial की heroine अपने आपको रानी समझती है और वहां एक groupism होता है और एक hierarchy मेरे मुँपे बोला गया है कि there is a hierarchy तो त देख रहे हैं जितनी tragedy जितना भी दुख है उससे हम सिर्फ यह सीख ले सकते हैं कि हम सबसे पहली बात एक अच्छे इंसान बने स्ट्रॉंग बने हम कोई politics प्लस हम यह याद रखे कि कोई रात के तीन बज़े आपका फोन नहीं उठाएगा दो सचाई तो यह बहुत सबस्क्राइब के उठाले और बात कर ले आपसे मैंने एक फिल्म की थी ऑपोसिट जॉन अब्राहम यू टीवी की फिल्म थी यू टीवी के ही पार्टनर देवे इन खोटी जी ने उसको डिरेक्ट किया था और वो फिल्म रिलीज नहीं हुई ऐसे और दो तीन प्रोजेक् अपने में ही दोश दिखाई देता है और फिर यह लगता है कि यार दिस इस नौट वर्किंग यह एक जीवन जो है ना बस यह एक जीवन यही सबसे बहु मूल्य है लोगों की पॉलिटेक्स का मिलना ना मिलना आपका आज सक्सेस्पुल होना कल लोगों का यह पूछना कि हम नहीं जानते आपको दो आपकी पहचान नहीं है आप अगर पढ़ाई में कमजोर हैं आप उससे बुरे इंसान नहीं हो जाते हैं आपकी पहचान आपके नंबरों से या आपके नंबर ओफ मतलब एक्जाम में कितने नंबर मिल रहे हैं या आपके सोशल मीडिया पे कितन नंबर कमाये या आपके टेलिविजन की टी आरपी में कितने नंबर आये उससे आपकी वर्थ नहीं है आपकी वर्थ उस जीवन से है जो आप क्रियेट करते हैं अपने मन की खुशी से अपनी मुस्कुराहटों से अपनी संतुष्टी से क्योंकि कोई मसीह किसी को बचाने नहीं आता है आपको सब अपना हीरो खुद बनना पड़ता है बीड़ हीरो ओप यॉर लाइफ ओफ यॉर स्टोरी कि जो चला गया हम उसके साथ खड़े हो जाते हैं उसके लिए खड़े हो जाते हैं लेकिन जब कोई जीवित रहके गुहार लगाता है बात करता है अब उसकी हम नहीं सुनते हैं हम के तेरे कोई बच्चा अगर रो रहा है परिशान हो रहा है एंगर इशूस हैं बच्चे को तो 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 जिन्दगी फेर नहीं है और दुनिया बहुत जालिम है हर जग है इस लिए नहीं होना चीए इसलिए नहीं क्योंकि आप किसी के बेटे हो या किसी के कुछ हो लेकिन हर जगा यह है मंदिर में भी आपको कनेक्शन लगाना पड़ता है तब वी आईपी दर्शन होते है वरना 12-12-24 घंटे लाइन में लगे रहना पड़ता है स्कूल के एडमिशन के लिए डोनेशन से लेकर अप्रोच से लेकर कॉंटैक्ट लगा उता बड़ अच्छे स्कूल में एडमिशन होता है ना यह सही नहीं है लेकिन यह होता है इन चीजों से पॉलिटिक्स से या कुछ लोगों ने आपको पता है कितनी गंदी बाते मैं और मेरे जैसे बहुत लड़कियां ट्विटर पर देखती हैं पढ़ती हैं अपने बारे में आज सुबह मैंने पढ़ा किसी ने ट्वीट किया था कि अरे तुम मर जाओ नोवन के यह लिखा था कि मैंने बस उस इंसान को ब्लॉक कर दिया क्योंकि आपके हाथ में आपके ही हाथ में कोई नहीं आएगा बचाने कोई जो लोग कहते हैं ना कि आरे I will be there now सब बिसी हो जाते हैं अपने जिंदगी में किसी को यह ख्याल नहीं आता कि अरे मैंने नहीं उठाया फोन या मैंने बात नहीं की तो यह इंसान शैद कुछ गलप ना कर ले no one thinks like that be the hero of your life be strong love yourself अपने से उपर किसी को समझना नहीं अपने उपर हावी मत करना किसी को लेकिन छोटे बड़ों के आगे प्रेम और स्ने समेट जुकना जरूर लेकिन गुटने मत तेकना नेवर गिवप नेवर बिकॉज यह दुनिया वर्थ इट नहीं है कि आप अपनी जान दे तो भी लोग अगर स्ट्रगल कर रहें जूज रहें हैं मैं इतना ही बोलूगी कि मैंने ये सारी फीलिंग्स महसूस की है और मैं उसमें सिर्फ उबर के आई हूँ कई बार अभी भी स्ट्रगल करती हो जब तकलीफ होती है दुख होता है लेकिन उबर के आने की कोशिश करती क्योंकि कोई और बचाने नहीं आएगा फाइट फाइट नेवर गिवब अप और एक चीस और मैं ये कहूंगी कि सुसाइड ना लोग कहते हैं कि ये मत कही है कि स्यूसाइड कमिट किया क्यूंकि कमिट करना क्राइम होता है मैं ये पूछना चाहती हूं कि क्या ये क्राइम नहीं है जो आपने अपने साथ किया अपने किसी रोग में गिर कर आप उस रोग को मारिये खुद को नहीं उस रोग को मारने की कोशिश कीजिए help लीजिए professional help लीजिए मगर इतने सुन्दर व्यक्तित को खत्म कर देना तो एक क्राइम ही हुआ ना प्लस जो रोते वे बुड़े माबाप रह गए पीछे उनको इतना रुलाना क्राइम ही तो हुआ या जो भाई बेहन जो कभी उनका जीवन नॉर्मल नहीं होगा वो रोज एक डर से उठेंगे कि प्राइम हमें कोई कमी ओपने से पूछेंगे कि हम में कमी थी जो हमारा प्रियाजयंड और क्ना को क्राइम नहीं है कि जो एक संदेश अप अपनी हत्या करकर के दूसरों के दिलों में छोड़ जाते हो जहां लोगों को लोग बस अट्कले लगाते रह जाते हैं क्या ये सह है जहीं नहीं है ना मत करना ऐसे मत करना यॉर नॉट अलोग एवरीवन इस फाइटिं मेंटल इल्मस किसी के दिमाग की पड़तों में महल जादा होता है किसी में कम बस यही वेरियंट है कि वही इंटेंसिटी का फर्ग है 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 फाइट है जस्वाइट है और है किस में यह कहना चाहूंगी कि छो लोग इस चीज के साथ अपना उन्लू सिदा कर रहे हैं वो हैवा हाट मत करूं